नवश्कार रिविनियूस में आपका स्वावित है श्रेराम जन्मे भूमी मंदिर के मुख्य गेटी आने के जन्मे भूमी पत से महज़त तीन सो मीचे की दूरी पर अंधरूनी मल्टी लियर पार्किंग है और इसी की चौंती मंदिल पर है शबरी रसोई यहाँ पर एक रेश्ट्रेंट आचसल सुर्क्यों में बना हुआ है और इसके पीछे की वज़े यहाँ की बिल की वारल फोटो है बिल में एक चाई की कीमत 55 रुपए तो टोस्ट की कीमत 65 रुपए दर्शाई गई है पूरे मामली की परताल की और सच सामने आने के बाद आयोध्या विकास प्राधी करण ने सबरी रसोई को नोटस भेज कर स्पस्टी करण मांगा है दरसल अयोधिया की तेड़ी बाजार तिराहे पर अयोधिया विकास प्राधिकर ने अंधरूनी मंटिलियर पार्किंग बराई है और इसके सबसे उपरी यानिकी चौती मंजिल पर यह स्थित है शबरी रसोई श्री राम और सबरी का कलरफुल चित्र भी आपको प्रवेश द्वार पर देखने को मिल जाएगा वहीं शबरी रसोई के टैर से है श्री राम जर्नोमी मंदर साफतर पर दिखाई दिया जबिधी भीतर बड़े होटल के रेस्ट्रेंट की तरह का रेस्ट्रेंट दिखाई दिया वहीं भीतर पहुँचने पर सच जानने के लिए जब वहाँ पर दो चाय का ओर्डर दिया और इस बिल में 55 रुपए के हिसाब से 110 रुपए दो चाय के दाम लिखे हुए थे वही उससे जब पूछा गया कि प्रिंटेट बिल क्यों नहीं है और चाय का दाम इतना महंगा क्यों है तो उसने कहा कि प्रिंट करने वाली मशीन खराब हो गई है इसलिए प्रिंटेट बिल नहीं है वेटर ने हमारे सामने रखा मीनु काज उठा कर दिखाया और उसमें कहा कि देखिए इसमें चाय के दाम 55 है और कॉफी के दाम 75 रुपए लिखे हुए है हमने वेटर से श्रबरी रशोई के ओनर या फिर मैनेजर के बारे में पूछा तो उसमें मैनेजर की तरफ इशारा किया जब मैनेजर के पास पहुँचे तो प्रवंद तंत्र से जुड़े लोग भी मिल गए उसमें से एक ने अपना नाम चंदन बताते हुए श्रबरी रशोई क्या व्यास थापक बताया और जब उन्होंने हमें समझाने की कोशिश की कि चाय और टोस्ट के दाम के साथ उन्हें व्यांजकों के दाम क्यों अधिक हैं तो हमने उससे सीधा पूछा कि एक चाय के दाम 55 रुपए क्यों रखा गया है वह भी इस अयोध्या में जहां पर अधिक दर्शनार्थी आते हैं जिसके बाद उन्होंने इसका कोई भी उच्चित जवाब नहीं दिया जिसके बाद शक और भी जादा बढ़ गया अब देखना यह होगा कि आगे इस पूरे मामने में क्या परताल होती है